Hello everyone, welcome to Supple English Classes. इस वीडियो में हम लोग Impresion का मतलब क्या होता है जानेंगे. Impresion का हिंदी में मतलब होता है बंदी बनाना, काइद करना, जेल में डालना होता है. यानि किसी वेक्ती को किसी कारण से जेल में बंद करना या जेल में रखना को इंगलिस में Impresion काते हैं. अब चलिए Impresion वट के संटेंस के एक्जामपल से इसको और अच्छी तरह समस्ते हैं. First example है You can imprison my body. तुम मेरे सरीर को कैद कर सकते हो But not my thoughts. लेकिन मेरे विचारों को नहीं तो पुरे संटेंस का मतलब हुआ तुम मेरे सरीर को कैद कर सकते हो लेकिन मेरे विचारों को नहीं Next example है He was impresion उन्हें कैद हुई थी For 15 years 15 साल की For murder हत्या के आरोप में तो पुरे संटेंस का मतलब हुआ उन्हें हत्या के आरोप में 15 साल की कैद हुई थी मुझे उमीद है कि आपको Imprison word का मतलब समझ में आ गया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसना है वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को सेर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद